मेरे प्यारे मसीह भाई बहनों, सबों को जय मसीह की। मेरे प्यारे मसीह भाई बहनों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे क्या मसीह लोगों को रक्षाबंधन मनाना चाहिए या नहीं। मेरे प्यारे मसीह भाई बहनों, आज की इस वीडियो को आप एंड तक देखिए, आपको पता चल जाएगा कि प्रभु यीशु हमको क्या बोलते हैं, क्या हमको रक्षाबंधन मनाना चाहिए या नहीं। रक्षाबंधन आने वाला है मेरे दोस्तों, आप लोग इस वीडियो को एंड तक देखिए ताकि आपसे कोई भी अपराध ना हो जाए, आप प्रभु की आज्ञाओं के खिलाफ कोई पाप न कर बैठे। तो आप लोग इस वीडियो को देखिए और इस वीडियो को एंड तक देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि हमको रक्षाबंधन मनाना चाहिए या नहीं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। मेरे दोस्तों, ये रक्षाबंधन का त्यौहार हिंदू धर्म के पौराणिक कथाओं से जुड़ी हुई है। ये पर्व हर वर्ष बहुत वर्षों से मनाया जा रहा है और हर एक वर्ष सावन के महीने में मनाया जाता है। इस दिन बहन अपने भाई को राखी बांधती है और बहन अपने भाई की लंबी उम्र की दुआ करती है और साथ ही साथ अपने भाई से ये भी दुआ करती है कि भाई हमेशा हमारी रक्षा करेंगे, हमारी सहायता करेंगे। और भाई अपनी बहन को कुछ पैसे देती है और ये उम्मीद दिलाता है और ये विश्वास दिलाता है कि हम हमेशा तुम्हारी रक्षा करेंगे और तुम्हारी सहायता करेंगे। तो मेरे प्यारे मसीह भाई बहनों, ये था भाई बहन का प्यार और ये था रक्षाबंधन। आप लोगों को समझ में आ ही गया और बहुत सारे लोग जानते होंगे कि रक्षाबंधन किसे कहते हैं और जो नहीं जानते, बहुत सारी ऐसी वीडियो है कि किस तरह से ये रक्षाबंधन का शुरुआत हुआ है। बहुत सारे यूट्यूब पे वीडियो आप जाके देख सकते हैं। तो मेरे प्यारे मसीह भाई बहनों, ये था रक्षाबंधन। लेकिन प्रभु यीशु क्या कहते हैं, प्रभु यीशु क्या बताते हैं कि हमें रक्षाबंधन मनाना चाहिए या नहीं? तो चलिए हम कुछ वचनों के साथ जानते हैं कि हमें रक्षाबंधन मनाना चाहिए या नहीं। हम निकालते हैं संत मत्ती अध्याय दस पद संख्या सैंतीस। जो मुझसे अधिक अपने माता या पिता से प्रेम करता है वह मेरे योग्य नहीं। जो मुझसे अधिक अपने पुत्र या पुत्री से प्रेम करता है वह मेरे योग्य नहीं। मेरे दोस्तों, प्रभु का वचन क्या कह रहा है कि जो मुझसे अधिक अपने माता या अपने पिता से प्रेम करता है वह मेरे योग्य नहीं। मेरे प्यारे दोस्तों, प्रभु का वचन कह रहा है जो अपने माता या अपने पिता, अपने भाई, अपने या बहन, अपने रिश्तेदार किसी से जो प्रभु से ज़्यादा प्रेम करता है वह प्रभु के योग्य नहीं। और ये रक्षाबंधन क्या है? भाई बहन के अटूट प्यार की निशानी है और साल में हिंदू भाई बहन के लोग साल में एक बार इसे सेलिब्रेट करते हैं। लेकिन प्रभु यीशु कभी ये कहे हैं, बाइबल में ये कहीं लिखा नहीं कि तुम जाके मेरा जन्मदिन मनाओ या क्रिसमस मनाओ, ये प्रभु कभी नहीं बोले। तो क्या ये हिंदू धर्म का त्यौहार हमको प्रभु यीशु मनाने के लिए बोलेंगे? कभी नहीं बोलेंगे। मेरे प्यारे मसीह भाई बहनों, हमको कभी भी प्रभु से ज़्यादा अपने भाई, अपने बहन, अपने माता से हमको उतना लगाव, उतना प्रेम नहीं रखना। प्रभु क्या बोलता है, जो अपने माता से अब मुझसे ज़्यादा प्रेम करता है वह मेरे योग्य नहीं। लेकिन मेरे दोस्तों, हम लोगों को प्रभु से ज़्यादा किसी पे ध्यान नहीं देना, किसी से उतना प्रेम नहीं करना। सबसे पहले स्थान हमको प्रभु यीशु को देना है, उससे हमको प्रेम करना है। उसके बाद अपने परिवार में आपसी प्रेम आपको देखने का मिलेगा, क्योंकि प्रभु ही हमारे जीवन में प्रेम देता है, वही हमारे जीवन में शांति देने वाला है। तो इसलिए सबसे पहला स्थान हमको प्रभु को देना। तो क्या हम प्रभु से प्रेम करते हैं? यदि हम प्रेम करते हैं तो हम निकालते हैं यूहन्ना अध्याय चौदह पद संख्या पंद्रह हम पढ़ते हैं। प्रभु का वचन क्या कह रहा है, यदि तुम मुझसे प्रेम करते हो तो मेरी आज्ञाओं का पालन करोगे।
प्रभु यीशु क्या कह रहे हैं कि यदि तुम मुझसे प्रेम करते हो तो मेरी आज्ञाओं का पालन करोगे। और प्रभु की आज्ञा क्या है, हम प्रभु की आज्ञाओं को जानेंगे। रोमियो अध्याय बारह पद संख्या दो निकालते हैं। इस संसार के अनुरूप ना बनो, परंतु अपने मन के नए हो जाने से तुम सब कुछ नई दृष्टि से देखो और अपना स्वभाव बदल लो। इस प्रकार आप जान जाएंगे कि ईश्वर क्या चाहता है और उसकी नज़र में क्या अच्छा और क्या सही है। प्रभु यीशु का वचन क्या कह रहा है कि इस संसार के अनुरूप ना बनो, ये संसार जैसा चलता है इसके अनुरूप ना चलो, इसके जैसा मत चलो। और प्रभु यीशु क्या कहता है, परंतु अपने मन के नहीं हो जाने। जब हम प्रभु यीशु को जानते हैं, प्रभु यीशु मसीह में आते हैं, तो हमारा मन नया हो जाता है। और क्या है, तुम सब नई दृष्टि से देखो। और जब हमारा मन नया हो जाता है तो हमको सब चीज़, सारा चीज़ हमको नई दृष्टि से देखना है। हमको पुराने रीति रिवाजें जो हम पहले से बहुत वर्षों से मनाते हुए आ रहे हैं, हमको उन सारी चीज़ों को भूलना है और हमको सारी चीज़ें नई दृष्टि से देखना है और अपना स्वभाव बदलना है। प्रभु का वचन कहता है अपना स्वभाव बदल लो। मतलब जितने भी पुरानी आदतें हैं, हिंदू धर्म के रीति रिवाजें की आदतें हैं, या जो भी हमको पहले जितना भी हम त्यौहार मनाते थे, वो सारी चीज़ें हमको छोड़ के प्रभु के वचनों पर उनकी आज्ञाओं के अनुसार चलना है और हमको सारी चीज़ें भुला के प्रभु की महिमा, उसकी स्तुति और उसकी आराधना करते रहना, उसके धन्यवाद करते रहना है। प्रभु हमारे जीवन से यही चाहता है, प्रभु हमारे जीवन से अपनी महिमा चाहता है। तो हमारे जीवन में, हमारे जीवन से प्रभु की महिमा होती रहे, प्रभु यही चाहता है। और हम किसी भी चीज़ पे, किसी भी सांसारिक चीज़ों पे मन नहीं लगाए, प्रभु यही चाहता है। और जब हम प्रभु में मन लगाएंगे तो हम अपने आप जान जाएंगे कि प्रभु हमारे जीवन से क्या चाहता है, प्रभु की क्या इच्छाएं हैं। जब हम प्रभु की ओर मन लगाएंगे तो प्रभु की आत्मा आपको सारी चीज़ें बता देंगे कि क्या अच्छा है, क्या बुरा है, क्या सही, क्या गलत है। तो आप प्रभु की ओर मन लगाएं, आप सांसारिक दुनिया में सांसारिक रीति रिवाजों से ना चलें। मेरे प्यारे मसीह भाई बहनों, हम उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि हमको रक्षाबंधन का त्यौहार नहीं मनाना है, क्योंकि रक्षाबंधन का त्यौहार हिंदुओं का त्यौहार है और हमें प्रभु यीशु से ज़्यादा अपने भाई या अपनी बहन, अपने रिश्तेदार किसी से नहीं प्रेम करना। सबसे ज़्यादा प्रेम हमको सबसे पहला स्थान प्रभु को देना है। उसके बाद हम अपने परिवारों से, अपने भाई बहनों से प्रेम रख सकते हैं, प्रेम कर सकते हैं, लेकिन सबसे पहला स्थान हमको प्रभु यीशु को देना है। तो मेरे प्यारे मसीह भाई बहनों, अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। सबको जय मसीह की।